Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ चावल की एकदम फुली फुली और नरम सी रोटी बनाने का एकदम आसान तरीका, जिसे अगर आप एक बार बना के खा लेंगे तो इसके सामने आपको तंदूरी और नान भी फेल लगने लगेगा। तो आप इस तरीके से एक बार Chawal Ki Roti ज़रूर बना के देखिए, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Chawal Ki Roti बनाने के लिए हम सबसे पहले चावल का डो बना के रेडी करेंगे। तो इसके लिए हम एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। अब इसमें हम एक गिलास पानी ऐड करेंगे, क्योंकि हम इसी गिलास से एक गिलास चावल का आटा लेने वाले हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि आप जितना चावल का आटा लेंगे उतना ही आपको पानी लेना है। अब हम पानी में एक उबाल आने देंगे। देखिए पानी में एक उबाल आ चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और एक चम्मच रिफाइन ऑयल ऐड करके इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको रोटी में नमक खाना पसंद ना हो तो आप इसे स्किप कर दें। अब इसमें हम चावल का आटा ऐड करेंगे और यहाँ पे हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए चावल पानी में अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम कवर करके दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। देखिए दो मिनट हो चुका है। अब हम ढक्कन हटा लेंगे और हम चावल के आटे को एक बड़े प्लेट में निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने बड़े प्लेट में चावल के आटे को निकाल लिया है और ये अभी बहुत गर्म है, तो इसके लिए हम थोड़ा-थोड़ा ठंडा पानी हाथ में छूते जाएंगे और इस आटे को मिक्स करते हुए इसका हम सॉफ्ट सा डो बना के रेडी कर लेंगे। इसे आप गर्मा-गर्म ही मिक्स करें, जिससे कि आपका जो आटा है वो एकदम सॉफ्ट बनेगा। तो देखिए हमारा सॉफ्ट सा डो बन के रेडी हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा रिफाइन ऑयल लगा के इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से नीट कर लेंगे। देखिए हमारा जो आटा है वो एकदम सॉफ्ट बन के रेडी हो चुका है। अब हम चावल के आटे का मीडियम साइज का बॉल लेके उसे रोल कर लेंगे और इसमें हम सूखा आटा चावल का लगा के इसे हम बेलेंगे। इसी तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा सूखा आटा इसमें लगाते जाएंगे और इसे हम बेलते जाएंगे। तो देखिए हमारा रोटी बेल चुका है। अब इसे हम एकदम प्रॉपर राउंड शेप देने के लिए किसी ढक्कन से इसे हम इस तरीके से कट कर लेंगे, क्योंकि ये चावल का रोटी है ना, तो किनारे से फटेगा ही। तो इस तरीके से हम इसे कट करके जो साइड का किनारा है उसे निकाल देंगे और इसे हम हल्का सा बेल लेंगे। तो देखिए हमारा चावल का रोटी एकदम अच्छे से बेल चुका है। अब इसे हम सेकेंगे। तो इसे सेकने के लिए यहाँ पे मैंने एक तावा को गर्म होने के लिए रख दिया था। देखिए तावा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम रोटी को रख के इसे मीडियम फ्लेम में एक साइड से हल्का सा सेक लेंगे। देखिए रोटी एक साइड से हल्का सा सेक चुका है। अब इसे हम टर्न करके दूसरे साइड भी हल्का सा सेक लेंगे। जब रोटी एक साइड से हल्का सा फूलने लगे तो इसे हम इस तरीके से दबा दबा के उलट पलट करते हुए इसे हम फुला लेंगे। तो देखिए हमारा जो रोटी है वो कितनी अच्छे से गुब्बारे की तरह फूल चुका है। अब हम चावल के आटे के रोटी को दोनों साइड उलट पलट करते हुए सेक लेंगे।
तो देखिए हमारा जो चावल का आटा का रोटी वो दोनों साइड से अच्छे से सेक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब मैं आपको एक और रोटी बना के दिखाती हूँ। उसी तरीके से हम रोटी को ताव पे रखेंगे और इसे मीडियम फ्लेम में एक साइड से हल्का सा सेक लेंगे। जब ये हल्का सा सेक जाएगा तो इसे हम टर्न करके दूसरे साइड भी इसे पलट देंगे और इसे दबा दबा के इस तरीके से इसे फुला लेंगे हम। देखिए ये रोटी भी अच्छे से फूल चुका है। अब हम इसी तरीके से सारे रोटी को बना के रेडी कर लेंगे। अब मैं आपको गर्मा गर्म Chawal Ki Roti को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने उसी तरीके से सारे रोटी को बना के रेडी कर लिया है। और यहाँ पे मैंने रोटी को आलू और टमाटर की सब्जी और मटन भुना के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो अपने मनपसंद सब्जी के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। अब मैं आपको एक रोटी को दिखाती हूँ कि कितना नरम बनी है। देखिए रोटी को इतना फोल्ड करने के बाद भी रोटी बिल्कुल भी नहीं टूट रही है, यानी कि हमारी जो रोटी है वो एकदम सॉफ्ट है। अब मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए हमारा कितना सॉफ्ट रोटी बन के रेडी है। तो आप भी इस तरीके से एक बार चावल के आटे की रोटी जरूर बना के देखिएगा। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। लेकिन मानिए आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो आपको इसके सामने तंदूरी और नान भी फेल लगने लगेगा। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.